है गाईज दिस इस हैफी और फ्रेंड और युवाज ये इंटीब टेक फ्रेंज कुसी तिन पहले आपने टेक्नो क्यामनाई का फूल रिवी वीडियो देखा होगा मेरे चैनल पर और आज उसी टेक्नो क्यामनाई का छोटा हूए क्यामनाई इयर का अन्बोकसिंग और ग्यूक रिवी वीडियो ला हूँ यह jurisdiction में लॉच हो है जिसका प्राइस टेक्नो क्यामनाई से भी कम है लेकिन देखने में सेम टू सेम क्यामनाई की तरह है तो अन्बोक्सिंग स्टार्ट करते हैं यह है टेक्नो क्यामना यार का बॉक्स जहाँ पर आपका उपर लिखा हुआ था इंफिनिटी डिस्पले और उसके नेचे 8MP और 13MP क्यामरा और फॉन के सामने वही सेम आपको बात लिखा हुआ आता है 100Ds का रिपलेस्मेंट, वन टामी स्क्रीन रिपलेस्मेंट और वन मांथ का एक्स्टेंड वारेंटी उसके साथ फॉन के पीछे आपको इस स्रेशिफिकेशन लिखा हुआ आता है जहाँ पर लिखा हुआ है 5.65 inch का फूल विजन का डिस्पले 8MP का फॉन का फॉन के स्क्रीन एंड एलीड फ्लेश पीछे आपको देखने का मिलता है 13MP का बैक केमरा तो आपको first impression कुछ ऐसा देखने को मिलेगा फोन कुछ इस तरह का देखने को मिलता है तो इस फोन का price जैसा कि आपड़ देख सकते हैं लिखा हुआ है 8 triple line लेकिन आप अगर इसको offline store से परसेस करने के लिए जाएंगे तो आपको परेकाई 8000 रूपे है अगर आपका bargaining skill और भी अचा हो तो तो फोन का back कुछ इस तरह का देखने को मिलता है तो screen paper को हटा लेते है screen paper को हटा थी जैसे कि आपको 18-9 के display देखने को मिलता है तो आगे देख लेते हैं box में और के आपके देखने को मिलता है जैसे कि आपको देख सकते है white color के earphone है जिसका build quality ठीक ठाक है और इस earphone में आपको एक mic भी देखने को मिलता है जिसका look कुछ इस तरह का देखने को मिलता है और यहापर आपको कुछ extra earcups भी देखने को मिलता है अच्छे बात में यहापर लगा कि यहापर आपको एक transparent back cover दिया जा रहा है free में जो कि आपको काफी पसंद आएगा अगर आप ज्यादा तर back cover को use करते है तो तो आप करते हैं इस phone को overview तो overview करने से पहले मैं आपको एक बात पताना चाहूंगा कि आपने अभी तक अगर टेक्नो क्यामनाई का full review वीडियो नहीं देखा है तो उसे पहले देख लिजिए क्योंकि यह phone और वह phone बिल्कुल same to same है सिर्फ इसका price टेक्नो क्यामनाई से 1000 रुपिया कम है तो आप अगर वो वीडियो देखना चाहते है तो यहाँ पर आपको आपको आपटन पे लिंक पॉप अप हो रहा होगा आप यहाँ से simply tap करके उस वीडियो को देख सकते है और मैं description में भी उसका लिंक देदूँगा तो आप करते हैं इस phone का overview तो phone के left side आपको देखने को मिलता है sim tray जहाँ पर आप दो sim के साथ एक micro usb card भी लगा सकते जो की काफी अच्छी बात है और यहाँ पर phone के निचे आपको देखने को मिलता है speaker grill, micro usb port और एक microphone hole और phone के उपर आपको देखने को मिलता है 3.5 mm jack का port उसके साथ phone के right side में आपको देखने को मिलता है volume rock arts उसके साथ power button और phone के पीछ आपको देखने को मिलता है camera, चार flash, fingerprint sensor और techno का logo और phone के सामने आपको देखने को मिलता है 5.65 inch के HD plus का display जिसका resolution है 1440 x 720 pixel और यहाँ पर आपको 18-9 का expect ratio भी देखने को मिलता है और इस phone में capacitive keys के बजाए on screen navigation button को use किया गया है और phone के सामने उपर की तरह आपको देखने को मिलता है front camera, earpiece, proximity sensor और front flash इसका front flash बहुत ही धासूचीज है जिसको लेकर बात में बात करेंगे पहले इसको खतम कर लेते हैं तो phone को boot up करने के बाद आप देख सकते है इसका UI है fully customized है इनका खुद का UI है जैसा कि आपर देख सकते है आप जब setting पर जाएंगे तो इस तरह का कुछ आपको interface देखने को मिलता है जहाँ पर आप storage पर जाएंगे तो आपको 2GB RAM देखने को मिलता है जहाँ पर first boot में आपको 1.30GB का RAM फ्री देखने को मिलता है और internal storage है 16GB का जहाँ पर आपको 8.05GB फ्री देखने को मिलता है फोन के अंदर आपको कुछ micro intelligence देखने को मिलता है जैसा कि 3 finger swiped screenshot, off screen drawing, alphabet, flip to mute, etc, etc इनका custom UI run करता है Android 7.0 Nougat पर जिसका version है 3.2.0 और यहाँ पर Android security patch level पी देख सकते November का है उसे के साथ इस phone में आपको और एक खास चीस देखने को मिलता है जो कि techno camera eye में भी है और techno camera ear में भी है जो कि मैंने techno camera eye के वीडियो में नहीं बता पाया था तो यहाँ पर आपको 360 flash का option देखने को मिलता है उसके साथ यहाँ पर आपको कुछ bloat white देखने को मिलता है जो कि techno की तरफ से यह जैसे कि high theme आपको देखने को मिल जाता है इससे आप अपने मद पसंद theme को download कर सकते है और अपने phone को काफी अच्छे से customize कर सकते हो तो अब चलता है camera section की तरफ तो आपको phone के back में देखने को मिलता है 13 Mbps का camera जिसका aperture है at 2.0 तो camera interface कुछ इस तरह का देखने को मिलता है जैदा कुछ बगबग ना करके आपको directly photo sample दिखा देता हो तो कुछ इस तरह का photos आपको back camera में देखने को मिलेगा यहाँ पर आपको phone camera मिलता है 8 Mpx का जिसका aperture है f2.0 अगर frankly बोल हूँ तो मुझे इसका phone camera बैटर दला का तो इसलिए हो सकता है कि font camera काफ़ी अच्छा performance कर रहा है का back to back camera और इस phone camera में आपको देखने को मिलता है एक flash जिसका power काफ़ी powerful है आप बिल्कुल अंदरे में भी काफ़ी अच्छे selfies क्लिक कर सकते है इस phone flash से अपने तो पहले देखा होगा photo sample तो उस तरह का photos आपको देखने को मिलता है तो बहुत सारे अच्छे चीजों को देखने के बाद आप आपको बुरा लग ले लगेगा इस phone के लिए क्योंकि इस phone में आपको देखने को मिलता है Mediatek का MT6735 का पॉर्सेस हर्ट जो कि clocked है 1.30 GHz पर and Mali T720 MP GPU देखने को मिलता है अगर मैं shortcut में बोलू तो इसका CPU और GPU एकदाम बेकार है अगर आप गेम खरने के लिए इस mobile को खरीद रहे तो बिल्कुल भी मत खरीदेगा क्योंकि इसमें आपको happy game बिल्कुल भी नहीं खेल पाएंगे heavy use के दोरान एस CPU काफी struggle करता है जैसे कि आप अगर Facebook और Messenger को एक साथ यूज करेंगे तो आपको थोरा बहुत लैक देखनों को मिलेगा अगर आप इस processor के और इस GPU के वारा में और भी जाना चाहते है तो मेरे Techno Camera के review देख लेना उसमें आपको completely पता चल जाएगा कि इसका CPU और GPU कैसे perform करता है आखिर में इस phone का processor को cover कर देता है इसका 18-9 का display जो कि इसमें काफ़ी आपको काफ़ी अच्छे view होई एंगल देखने को मिलता है और मानिया ना मानिया इस display में आपको वीडियो देखते टाइम काफ़ी अच्छा एक आपको experience मिलेगा वेल ये था Techno Camera ER का unboxing और एक quick review तो I hope कि आपको इस phone के बारे में थोड़ा बहुत अंदाजा हो गया होगा अगर आप इस phone के बारे में और भी जानना चाहते है तो Techno Camera ER का full review वीडियो देख लेना जो कि मेरे channel पर है जिसका link में description में देदूँगा और अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो जरू से इस वीडियो के एक like कर देना वीडियो के नीचे comment करना वीडियो को देखकर कैसे लगा और अपने friends के साथ जरू से इस वीडियो को share कर देना और आपने अगर हमारे channel पर अभी तक subscribe नहीं किया है तो जरू से subscribe कर दे और जिनोंने subscribe कर रख है जल्दी से इस घंटे वालो विडियो को दावा दे ताकि आप लोग देख पाए इस तरह की latest वीडियो सबस्तर पहले तो thanks for watching guys मैं मैं बैलूंगा आप सब लोग से एससे और एक इंटेस्टिंग वीडियो पर तब तक के लिए टाटा बाई बाई